ABO blood group. Now friends, अब हम ABO blood group के history और discovery के बारे में जानेंगे। बेसिकली blood group के बारे में इतना बताना चाहूँगा दोस्तों कि blood group का जो क्लासिफिकेशन है वो 365 क्लासिफिकेशन है। जैसे ABO है, RH है, MN है, बहुत सारे हैं। लेकिन नाउ हमारी टॉपिक है ABO blood group. आज हम दोस्तों ABO blood group के ही बारे में जानेंगे, इसके history और discovery के बारे में। So let us start. The ABO blood type were first discovered by an Austrian physician KARL Landsteiner. कह रहा है दोस्तों कि जो ABO blood group है उसको सबसे पहले जो डिस्कवर्ड किया था वो ऑस्ट्रेलिया के रहने वाले एक फिजिशियन थे जिसका नाम था KARL लैंडस्टीनर। इन्होंने ही दोस्तों ABO blood group को डिस्कवर्ड किया था। When he was working at the Pathological Anatomical Institute of the University of Vienna. Now it is Medical University of Vienna. और कब किया था इन्होंने डिस्कवर्ड? जब ये काम कर रहे थे एक इंस्टीट्यूट में जिसका नाम था pathological anatomical institute of the University of Vienna, जिसका नाम इस time medical university of Vienna रख दिया गया है। Now friends, अब हम ABO blood group की history के बारे में समझेंगे कि कैसे जो है KARL लैंडस्टीनर महोदय ने ABO blood group का डिस्कवर्ड किया। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बेसिक नॉलेज देना चाहूँगा दोस्तों कि, अ, 1900 ईस्वी से पहले, इससे पहले, इससे पहले क्या था दोस्तों, जो साइंटिस्ट थे या लोग थे उनका मानना ये था कि सभी ह्यूमंस का ब्लड सेम होता है और वो इसी वजह से आपस में ब्लड का ट्रांसफ्यूजन करते थे, बिना किसी इन्वेस्टिगेशन के वो लोग ट्रांसफ्यूजन करते थे, जिससे बहुत सारे डेड होते हैं। अब हम जान गए आज के नॉलेज में कि सबके blood group अलग-अलग होते हैं, बट पहले ऐसा था दोस्तों कि कोई कुछ नहीं जानता था, सब जानते थे सबके ब्लड सेम है। यहाँ तक कि पहले के लोग ये भी जानते थे, ये समझते थे कि जो है ह्यूमंस के जो ब्लड होते हैं वो एनिमल के ब्लड के तरह ही होते हैं और वो एनिमल का भी ब्लड जो है ट्रांसफ्यूजन करते थे। तो ऐसी बहुत सारी काल्पनिक धारणाएँ करते थे जिसको 1900 ईस्वी में KARL लैंडस्टीनर महोदय ने गलत साबित किया और उन्हें एक सही थ्योरी दी। इन्होंने क्या कहा 1900 ईस्वी में KARL लैंडस्टीनर ने कहा, He found that red blood cells agglutinate with sera from different persons when mixing with test tube. इन्होंने कहा जब टेस्ट ट्यूब में किसी पर्सन का, किसी एक व्यक्ति का हम रेड ब्लड सेल्स लेते हैं और किसी अन्य व्यक्ति का रेड ब्लड सेल लेते हैं और आपस में मिलाते हैं तो उसमें एग्लूटिनेशन आता है, क्लम्पिंग होती है। और इन्होंने कहा and some human blood also agglutinated with animal blood. और इन्होंने ये भी कहा कि कुछ ह्यूमंस के जो ब्लड होते हैं वो एनिमल के ब्लड से भी एग्लूटिनेशन करते हैं जब उसे मिक्स करते हैं टेस्ट ट्यूब में। तो ये धारणाएँ जब उन्होंने दी और साबित किया दोस्तों, तो जो पहले होता था कि एनिमल से ब्लड ट्रांसफ्यूजन करना, पर्सन टू पर्सन बिना किसी चेकअप के ट्रांसफ्यूजन करना, तो ये सब दोस्तों रुक गया। ये बहुत ही बड़ा डिस्कवरी था कार्ल लैंडस्टीनर के द्वारा। He wrote a two sentence footnote. उन्होंने दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर महोदय ने दो सेंटेंस लिखे जो एग्ज़ाम में अक्सर पूछते हैं। सो इसमें आप कोई भी चेंजिंग नहीं कर सकते, ये उनके खुद के शब्द हैं। So the serum of healthy human beings not only agglutinates animal red cells but also often those of human origin from other individuals. उन्होंने कहा दोस्तों कि जो हेल्दी होते हैं ह्यूमंस, उनके सीरम एनिमल के रेड ब्लड से ही एग्लूटिनेट नहीं करते हैं, वो अदर ह्यूमंस के ब्लड सेल से भी एग्लूटिनेशन रिएक्शन देते हैं। It remains to be seen whether this appearance is related to inborn difference between individuals. उन्होंने कहा कि ऐसा देखा जाना चाहिए कि क्या ये अपीयरेंस जो भी एग्लूटिनेशन का हो रहा है, क्या ये इनबॉर्न डिफरेंस की वजह से है लोगों के बीच में, या फिर और it is the result of some damage of bacterial kind, या फिर ये कोई रिजल्ट है बैक्टीरियल काइंड के डैमेज का। सो दोस्तों ये कार्ल लैंडस्टीनर के दो सेंटेंस थे जो आपको एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है। Now here is the 1901। अब हम बात करेंगे दोस्तों 1901 ईस्वी की। इससे पहले हमने 1900 ईस्वी में आ, कार्ल लैंडस्टीनर ने यही बताया हमें कि आ, एक पर्सन का आरबीसी दूसरे पर्सन के आरबीसी से एग्लूटिनेशन रिएक्शन देता है। देन सेकंड ये बताया कि जो है एनिमल का रेड ब्लड सेल जो होता है वो ह्यूमन के ब्लड सेल से एग्लूटिनेशन रिएक्शन देता है। इसका मतलब ये था कि ना हम एनिमल से ब्लड नहीं ले सकते और ह्यूमन से भी नहीं ले सकते विथआउट चेकिंग, बिकॉज हमें नहीं पता कि उसका ब्लड ग्रुप ए होगा या बी होगा, सो उसका भी हम नहीं ले सकते विथआउट चेकिंग। अब हम बात करते हैं 1901 ईस्वी की। 1901 ईस्वी में क्या हुआ? After definitive observation Karl Landsteiner classify the blood into three groups based on the presence of antigen on his RBC. यहाँ पे कह रहा है कि बहुत ही ऑब्जर्व करने के बाद कार्ल लैंडस्टीनर महोदय ने ब्लड ग्रुप को तीन ग्रुप्स में बांटा based on the presence of antigen on his RBC. और किस बेसिस पे बांटा? बेसिस उनका ये था दोस्तों कि प्रत्येक व्यक्ति के आरबीसी पे एंटीजन पाया जाता है, ठीक है, किसी के व्यक्ति पे एंटीजन नहीं पाया जाएगा तो उसे ब्लड ग्रुप सी में रख दिया, और किसी पे ए पाया गया एंटीजन तो उसे ब्लड ग्रुप ए में रख दिया। तो इसी को आधार बनाकर दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर महोदय ने ब्लड ग्रुप को तीन भागों में विभाजित किया, blood group A, blood group B and blood group C. Note करिएगा दोस्तों, यहाँ पे ए बी ब्लड ग्रुप के बारे में अभी कोई भी डिस्कवरी नहीं हुई है, ना ही ओ blood group का नाम लिया गया है। बट blood group सी जो दोस्तों है वही आगे चल के blood group ओ में बदल जाता है। ये हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। नाउ फ्रेंड्स, अब एक क्वेश्चन आता है, आप सभी के माइंड में आया होगा कि उस समय 1901 ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर महोदय को कैसे पता चल गया कि इनके आरबीसी पे ए एंटीजन है, इनके आरबीसी पे बी एंटीजन है, इन्हें कैसे पता चला? सो, इसके लिए इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया है जो कि अक्सर एग्जाम में पूछता है फ्रेंड्स। सो, इनका एक्सपेरिमेंट्स क्या था? बेसिकली लैंडस्टीनर थे और उनके साथ पांच साथी थे जो काम करते थे उनके साथ। और बहुत सारी बुक्स में दोस्तों बस दो साइंटिस्ट के नाम ही आते हैं, जिसका नाम है डॉक्टर प्लेत्सिंग एंड एक का नाम है डॉक्टर स्टर्ली। तो ये दोनों साइंटिस्ट थे, ये भी जो उनके साथ काम करते थे। तो इन्होंने क्या किया, ऐसे ही पांच जो है जो इनके साथ काम करते थे, फाइव को वर्कर्स, उनका इन्होंने ब्लड लिया और अपना भी ब्लड लिया। देन उस ब्लड को क्या किया, सेपरेट किया ब्लड को सेल्स और सीरम में। सेपरेट करने का वही टेक्निक है दोस्तों सेंट्रीफ्यूज मशीन से। उस समय भी सेंट्रीफ्यूज मशीन की एक दूसरी टेक्निक थी, ओल्डेस्ट टेक्निक। तो उसकी हेल्प से दोस्तों उन्होंने सेंट्रीफ्यूज किया सीरम और सेल में। Then he found that none of the sera reacted with their own red cell. फिर उन्होंने जब सेपरेट कर लिया था ब्लड को, तो एक दूसरे के सेल्स और सीरम को आपस में मिलाते थे और मिक्स करते थे। तो ऐसा करने पे उन्होंने देखा दोस्तों कि कोई भी सीरा मतलब सीरम, जैसे कि फाइव कोवर्कर्स थे, उनके सीरम जो थे वो जब अपने आरबीसी से मिक्स कर रहे थे तो उसमें कोई भी रिएक्शन नहीं हो रहा था, मतलब कोई एग्लूटिनेशन नहीं हो रहा था। तो इससे ये पता चलता है दोस्तों कि जो लैंडस्टीनर थे उनके आरबीसी में कोई भी एंटीजन नहीं था। But doctor Ploetzing serum reacted with doctor Esterly cell. लेकिन उन्होंने ये भी देखा कि जो डॉक्टर प्लेत्सिंग थे उनका सीरम जब डॉक्टर स्टर्ली सेल से मिलाया गया तो वहाँ रिएक्शन हुआ और वहाँ एग्लूटिनेशन भी हुआ। And Esterly serum reacted with Ploetzing cell. और जब स्टर्ली महोदय का सीरम प्लेत्सिंग के सेल से मिलाया गया तो वहाँ भी एग्लूटिनेशन हुआ। तो यहाँ दो बात आप लोग नोट कर लीजिए दोस्तों कि जो उनका रेड ब्लड सेल था उससे कोई भी रिएक्शन नहीं हुआ, तो उन्हें पता चल गया कि हाँ मेरे रेड ब्लड सेल में कोई भी एंटीजन नहीं है, जिसे उन्होंने blood group सी का नाम दिया। Doctor Ploetzing serum react with doctor Esterly cell. यहाँ पे उन्हें ये लगा कि हाँ कोई तो दो एंटीजन हैं जो फिर मेरे कोवर्कर्स में पाए जा रहे हैं जो कि मेरे में नहीं है।
सो दोस्तों, यही इनका एक्सपेरिमेंट था और इसी एक्सपेरिमेंट के आधार पर इन्होंने blood group को तीन ग्रुप में विभाजित किया था। नेक्स्ट स्लाइड में मैं बस दोस्तों आप लोगों को बताऊंगा कि ये एक्चुअल में लैंडस्टीनर के पास क्या था। ज-, वैसे तो मैंने इसमें ही बता दिया है कि जो है डा-, लैंडस्टीनर के पास कोई भी एंटीजन नहीं था, बट नेक्स्ट स्लाइड में मैं ये बताऊंगा दोस्तों कि डॉक्टर प्लेसिंग्स, अ, जो थे उनके सीरम में आखिर क्या ऐसा था जो डॉक्टर स्टर्ली से रिएक्ट कर रहा था, और डॉक्टर स्टर्ली के जो है आरबीसी पे ऐसा क्या था जो डॉक्टर प्लेसिंग से रिएक्ट कर रहा था, वो हम नेक्स्ट स्लाइड पे डिस्कस करेंगे। So for this discovery Karl Landsteiner was awarded the Nobel Prize in physiology और मेडिसिन इन 1930। तो इस जो भी discovery ये की है उन्होंने blood group को क्लासीफाई किया है थ्री ग्रुप्स में, फॉर this discovery, इस discovery के लिए इन्हें जो है दोस्तों नोबेल प्राइज दिया गया था फिजियोलॉजी और मेडिसिन के क्षेत्र में 1930 ईस्वी में। ये फ्रेंड्स ऑब्जेक्टिव के लिए इम्पॉर्टेंट है, इसीलिए ये सब मैं बताते चल रहा हूँ आपको आगे। सो फ्रेंड्स ये हमारी, अ, नेक्स्ट स्लाइड है जिसमें कार्ल लैंडस्टीनर महोदय बताते हैं। ये भी 1901 ईस्वी की है दोस्तों, इसलिए कंफ्यूज मत होइएगा। सो यहाँ पे कार्ल लैंडस्टीनर महोदय क्या बताते हैं, they suggest at least two classes of antibodies are present in their blood group. Landsteiner name it anti A and anti B. अब यहाँ पे, अ, लैंडस्टीनर महोदय ने ये कहा दोस्तों कि एटलीस्ट दो एंटीबॉडीज़ तो हैं जो रिएक्शन दे रही हैं, जैसे कि डॉक्टर प्लेसिंग के और डॉक्टर स्टर्ली के रेड ब्लड सेल के साथ हुआ, आपस में वो रिएक्शन आखिर क्यों करी, मतलब कि वहाँ पे एंटीजन और एंटीबॉडी था तभी एग्लूटिनेशन वहाँ पे हो रहा था। तो यही उन्होंने कहा कि एटलीस्ट दो एंटीबॉडीज़ blood group में प्रेजेंट होती हैं, जिसका उन्होंने नाम दिया anti A and anti B. Now friends, जो हमारा प्रीवियस स्लाइड में हमने बताया था आपसे कि डॉक्टर स्टर्ली का जो, आ, सेल्स था वो डॉक्टर प्लेसिंग से रिएक्ट कर रहा था और लैंडस्टीनर महोदय का जो आरबीसी था वो किसी से भी रिएक्शन नहीं दे रहा था। सो उसके पीछे का रीज़न ये था कि doctor Sterley carried A antigen on his RBC and have anti B antibodies in his serum. कह रहा है कि जो डॉक्टर स्टर्ली थे दोस्तों, उनके आरबीसी पे ए एंटीजन था और जिसके आरबीसी पे ए एंटीजन होता है उसके पास एंटी बी एंटीबॉडीज़ होता है उसके प्लाज्मा में और सीरम में। सो इसीलिए दोस्तों ये डॉक्टर स्टर्ली का ए एंटीजन डॉक्टर प्लेसिंग के एंटी ए एंटीबॉडीज़ से रिएक्शन किया और एग्लूटिनेशन अपीयर हुआ। Then doctor Plessing carried B antigen on RBC and have anti A antibodies in his serum.
और कह रहा है दोस्तों कि जो डॉक्टर प्लेसिंग थे उनके आरबीसी पे बी एंटीजन था, और जिसके आरबीसी पे बी एंटीजन होता है दोस्तों उसके सीरम और प्लाज्मा में एंटी ए एंटीबॉडीज़ होता है। सो इसीलिए डॉक्टर प्लेसिंग का जो आरबीसी था दोस्तों वो डॉक्टर स्टर्ली के सेल से रिएक्शन दिया। Landsteiner own cell contain neither A antigen nor B antigen but contain both antibodies anti A and anti B. यहाँ पर कह रहा है दोस्तों कि जो लैंडस्टीनर थे इनके जो सेल्स थे, इनके सेल्स में ना ही ए एंटीजन पाया जा रहा था ना ही बी एंटीजन, इनके आरबीसी पे कोई भी एंटीजन नहीं था, लेकिन इनके आरबीसी पे मतलब जो इनका सेल्स था उसमें जो है दो एंटीबॉडीज़ पाई जा रही थी, anti A and anti B, जिसे इन्होंने blood group सी का नाम दिया था, और वही blood group सी आगे चलकर blood group ओ में बदल गया। नाउ फ्रेंड्स, अब हम स्टोरी को आगे बढ़ाते हैं। अब हम बात करते हैं 1902 ईस्वी की। तो इससे प्रीवियस में हम लोग ने 1900 ईस्वी, 1901 ईस्वी के जो भी history थे blood group से रिलेटेड उसकी बात कर ली। नाउ अब हम 1902 ईस्वी की बात करते हैं। So A B blood group was discovered by von D'Castello and Sturli. अब यहाँ कह रहा है दोस्तों जो blood group का चौथा blood group था, जो अब हम लोग जानते हैं ए बी blood group जिसे कहते हैं, उसकी डिस्कवर्ड की थी von D'Castello and Sturli scientist ने। Now here is the 1910। अब दोस्तों हम बात करेंगे उन्नीस सौ दस ईस्वी में blood group के क्षेत्र में क्या हुआ था। So Ludwig Hirschfeld and Emil Freiherr von Dungern introduced the term zero for the group Landsteiner designated as C. यहाँ पे कह रहा है दोस्तों कि जो लैंडस्टीनर महोदय ने ग्रुप बनाई थी और blood group सी बनाई थी, उसको जो है दो साइंटिस्ट जिसका नाम था Ludwig Hirschfeld and Emil Freiherr von Dungern, उन्होंने क्या किया, उस सी ग्रुप को जीरो का नाम दे दिया, जिसका मतलब होता है नल, कुछ नहीं, मतलब उसमें ना ए एंटीजन है ना बी एंटीजन है। तो इन दो साइंटिस्ट ने उसका नाम जीरो दे दिया सबसे पहले। Now friends here is the some special points, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु और हैं जो हमें जानना चाहिए। The serologist Jan Janicki introduced blood type classification in 1907 in a local journal. He classified the blood into the Roman numericals 1, 2, 3 and 4. कह रहा है दोस्तों कि एक सीरोलॉजिस्ट थे, एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था जैन जैनिस्काई। उन्होंने फर्दर दोबारा जो है 1907 ईस्वी में कार्ल लैंडस्टीनर महोदय के बाद इन्होंने फिर दोबारा क्लासिफिकेशन किया blood group को, वो भी रोमन नंबर में 1, 2, 3 एंड 4 में।
Then an American physician William L. Moss gives a slightly different classification in Roman numerical 1, 2, 3 and 4. Then Jan Jansky महोदय के बाद एक अमेरिका के फिजिशियन थे जिसका नाम था विलियम एल मोस, ये भी एक वैज्ञानिक थे। इन्होंने भी कुछ ऐसा ही मिलता जुलता दोस्तों blood group को क्लासीफाई किया रोमन नंबर में 1, 2, 3 एंड 4 में। आगे फिर हम अभी बात करेंगे दोस्तों कि फिर इनका जो है ये एक्सेप्ट हुआ या नहीं हुआ, सो वो हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। Now in 1927, Landsteiner, who had moved to the Rockefeller Institute for Medical Research in New York and as a member of a committee of the National Research Council concerned with blood grouping, suggested to substitute Jan Jansky and Moss system with the letters O, A, B and AB. यहाँ पे कह रहा है दोस्तों कि 1927 ईस्वी में Karl Landsteiner Rockefeller Institute for Medical Research नाम के एक इंस्टीट्यूट में जो कि न्यूयॉर्क में है वहाँ पर चले गए and as a member of a committee, और वहाँ पर एक संगठन के सदस्य बन गए। संगठन का नाम था नेशनल रिसर्च काउंसिल। वहाँ के सदस्य बनकर दोस्तों उन्होंने जैन जैनस्काई जो थे एंड मॉस जो थे, विलियम एल मॉस, उनके सिस्टम जो उन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था रोमन नंबर में, उसको इन्होंने कार्ल लैंडस्टीनर महोदय ने O A B and A B में कन्वर्ट कर दिया। Because जो इन्होंने क्लासिफिकेशन दिया था जैनस्काई और मॉस ने, वो कार्ल लैंडस्टीनर का ही तो कॉपी था दोस्तों, तो इसीलिए लैंडस्टीनर ने उसे पुनः O A B and A B में कन्वर्ट कर दिया, जिसे हम लोग वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड करते हैं। Now there was another confusion on the use of figure 0 for German null as introduced by Hirschfeld and von Dungern, because others use the letter O for only meaning without or zero. Landsteiner choose the letter O. तो यहाँ पे कह रहा है जो विज्ञान के क्षेत्र में, blood group के क्षेत्र में जो दूसरा कंफ्यूजन था वो ये था कि जीरो को क्या इस्तेमाल किया जाए, कैसे उसका यूज़ किया जाए। Because German के जो लोग थे वो इसको जीरो समझते थे, because इसको हिर्शफेल्ड एंड वॉन डंगर्न महोदय ने दिया था जो कि जर्मन के थे। लेकिन जो अदर्स कंट्री के थे वो इसको ओ यूज़ करते थे। ओ मीन्स ओने, मीनिंग विथआउट, मतलब कुछ नहीं। तो लैंडस्टीनर महोदय ने क्या किया, लैंडस्टीनर महोदय ने जीरो को नहीं चुना, लैंडस्टीनर ने ओ को चुना था। The new system was gradually accepted and by the early 1950s it was universally followed. कह रहा है दोस्तों कि इतनी सारी कंफ्यूजन के बाद जो ये नया सिस्टम था, नया सिस्टम का मतलब हुआ A B, A B and O, इसको जो है दोस्तों 1950 ईस्वी में यूनिवर्सली एक्सेप्टेड किया गया था।
Now here is the history of blood group का लास्ट स्लाइड है दोस्तों ये। The first practical use of blood typing in transfusion was by an American physician Robin Ortenberg in 1907। कह रहा है दोस्तों कि जो सबसे पहले करेक्टली मेथड से ब्लड का ट्रांसफ्यूजन हुआ था वो अमेरिका के रहने वाले एक फिजिशियन थे जिसका नाम था रोबन ऑटनबर्ग, उन्होंने 1907 ईस्वी में दिया था। Felix Bernstein demonstrated the correct blood group inheritance pattern of multiple allele at one locus in 1924। अब कह रहा है दोस्तों कि फेलिक्स बर्नस्टीन एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने बताया कि मल्टीपल एलील हैं दोस्तों हमारे ब्लड में जो एक लोकस पे पाए जाते हैं, एक क्रोमोसोम्स होता है उसके लोकस पे पाए जाते हैं। तो फेलिक्स बर्नस्टीन का ये योगदान था, इन्होंने बताया कि जो भी blood group बनता है दोस्तों, ए blood group बने या बी blood group बने, तो वो जो बनता है वो हमारे माता-पिता से आता है। इनहेरिटेंस पैटर्न के बारे में फेलिक्स बर्नस्टीन ने सबसे पहले 1924 ईस्वी में बताया था। Now Watkins and Morgan in England discovered that the ABO epitope were confirmed by sugars. अब दोस्तों कह रहा है कि वाटकिंस और मॉर्गन दो साइंटिस्ट थे इंग्लैंड, इंग्लैंड के रहने वाले, जिन्होंने डिस्कवर्ड किया था कि एबीओ पर एपिटोप्स पाया जाता है, जो कि कंफर्म हुआ था शुगर के द्वारा। Finney et al. 1978 found that the human erythrocyte glycoproteins contain polylactosamine chain that contains ABH substances attached and represent the majority of the antigen. अब कह रहा है दोस्तों कि एक वैज्ञानिक थे जिसका नाम था फिनी एटॉल, उन्होंने 1978 ईस्वी में पाया कि ह्यूमन के आरबीसी, एरिथ्रोसाइट मीन्स आरबीसी, आरबीसी पे ग्लाइकोप्रोटीन्स पाई जाती हैं और ग्लाइकोप्रोटीन्स के अंदर होता है पॉलीलैक्टोसामीन के चैन होते हैं और उस चेन के अंदर दोस्तों एबीएच के सब्सटेंसेस मौजूद होते हैं, जो कि, अ, एबीएच के सब्सटेंस ही दोस्तों रिप्रेजेंट करते हैं कि कौन सा एंटीजन आपके ब्लड पे बनेगा। Thank you guys for watching my video. If you have any query or question, you can ask me via comment section. Thank you.